नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर market Ki information पर। और आपके सामने आज एक ही शेयर के बारे में बात कर रहे हैं, caplinpoint का शेयर है। आपको पता है कि जो शेयर का market price है वो बंद होते होते 571 रहा, लोएस्ट इससे हमारा पाँच सौ अट्ठावन रुपये का, ठीक है। और जब तक इसका क्वार्टरली रिजल्ट जो था वो नहीं आया था तब तक ये बेसिकली ट्रेड कर रहा था 606 के आसपास में, 612 तक भी गया था, ठीक है। और हम इसके फाइव डे चार्ट की बात कर रहे हैं। फाइव डे चार्ट के अंदर आप देखेंगे तो ये लगभग शेयर जो था वो यहाँ पर पाँच सौ रुपये के नीचे था और ये ऊपर तक गया था एंड then down होके ये वापस से 600 के लेवल को नीचे आ गया है, ठीक है, 571 पे। अब ऐसा क्यों हुआ आ, और क्या था, किस कारण से ये वापस से डिक्लाइन हुआ है? तो बेसिकली क्या था कि जो इसके क्वार्टरली रिजल्ट थे, तो देख सकते हैं जो इसका quarter one का जो रिजल्ट आया है ना, बेसिकली quarter one का रिजल्ट आ गया है। और quarter one के रिजल्ट में क्या हुआ कि भैया नाइन परसेंट जो ईयर ओ ईयर है ना उसके अंदर इंक्रीमेंट हुआ है, ठीक है। अब आप बोलेंगे कि रिजल्ट पॉजिटिव है उसके बाद भी शेयर क्यों गिरा? तो शेयर गिरने की वजह ये थी कि जो आप देखेंगे आ, कितने लैब के शेयर थे, बेसिकली मैं आपको दिखाता जाता हूँ। देखिए एक नंबर एक करके मैं आपको सारे लैब्स के शेयर दिखाता हूँ। तो आपके सामने लाइन है, जो डिविज लैब है उसको quarter one result आया, प्रॉफिट कितना जंप मारा, 81%। यहाँ कितना जंप है, 9%। भैया नाइन टाइम्स लेस है, ठीक है। ये भी एक लैब का शेयर है लेकिन नाइन टाइम लेस है, ठीक है। इसके रिजल्ट इससे पहले आ गए थे। हम दूसरे दूसरे उसकी बात करता हूँ तो दूसरा जो था वो था लॉरस लैब। लॉरस लैब का लॉरस लैब को अगर आप देखें तो कितना ऊपर गया, इलेवन टाइम, इलेवन टाइम जो उसका प्रॉफिट है वो अब गया, ठीक है। इलेवन टाइम अब गया जितना एक्सपेक्टेड था quarter one में के अंदर में। ये भी लैब का शेयर है, ये अब गया, ठीक है। तो तीसरे शेयर की मैं बात करता हूँ, तीसरा शेयर है इप्का लैब। इप्का लैब का भी देखें तो आप आ, कितना अच्छा मतलब उसने प्रॉफिट कमाया, ठीक है। तो इप्का लैब भी अब गया। अभी हमारा चौथा और लास्ट शेयर का जो क्वार्टर का रिजल्ट था ये आना बाकी था। तो सबको एक्सपेक्टेशन थी बेसिकली कि ये बहुत अप जाएगा और बहुत आउट परफॉर्म करेगा, लेकिन जो लास्ट के क्वार्टर में जो हमें प्रॉफिट हुआ इनको वो ईयर ओ ईयर नाइन परसेंट का हुआ केवल, जो बाकी लैब्स के शेयर के मुकाबले कम था। market काफ़ी नाखुश हुआ था बेसिकली, जो ऑपरेटर थे और बेसिकली सब लोग इससे एग्जिट करने लगे because जो आउट परफॉर्मिंग करने की सोच रहा था ये बेसिकली शेयर वो आउट परफॉर्मिंग नहीं कर पाया अदर लैब शेयर की तरह। तो बेसिकली क्या हुआ इसमें एग्जिट होने लगी ऑलमोस्ट वन थर्ड। तो ख़रीदने वाला एक, बेचने वाले तीन लोग, इस तरीके से इसमें एग्जिट होने लगी और शेयर देखते ही देखते देखते ही देखते अपने जो सिक्स ज़ीरो सिक्स का लेवल है, उसके बाद में वो फिर वो और नीचे आ गया, फिर उसके बाद में 590 के आसपास, फिर उसको तोड़ा 580, फिर उसको तोड़ा 570, 560, 556 के आसपास तक जाके वापस रिकवर हुआ और वापस रिकवर होके 571, 72 के आसपास आके बंद हुआ है, ठीक है। तो बेसिकली क्या है कि जो शेयर है वो ऑलरेडी करेक्शन हो चुका है, ठीक है। शेयर के अंदर जो क्वार्टर रिजल्ट वन आने के बाद में जो करेक्शन होता है वो ऑलरेडी हो चुका है। जो quarter one के बाद में जो करेक्शन आएगा वो इन्होंने कर लिया है। जैसे शेयर गया था 686 तक, भाई अभी कितना है 572, कितना करेक्शन ऑलरेडी हो चुका है, वन वन ऑलमोस्ट एक सौ दस रुपये के आसपास तक का करेक्शन हो चुका है। तो भाई ये इसका क्या बॉटम है, ये ये बॉटम बना चुका है। अगर मैं आपको उस पर दिखाऊंगा ना तो ये क्या है, ये एक बॉटम बना चुका है जो आप दोनों तरफ से आप देख सकते हैं इस शेयर में। तो आप देख सकते हैं जो इसका जो बेसिकली हाई पॉइंट था, ठीक है, एंड then उसके बाद में ये यहाँ तक गया 607 तक, और फिर उसके बाद में फॉल होना स्टार्ट हुआ। तो आप देख सकते हैं पाँच सौ अट्ठावन के आसपास तक गया और वापस से इसमें थोड़ी सी धीरे धीरे स्टेबिलिटी I and then उसके बाद में रिकवर हुआ एंड रिकवर होके 571 पे आए पे रुक गया है। तो बेसिकली अगर आप देखें तो जो ये है बेसिकली ये इसका 560 से लेके आप 575 के बीच का आप जो ये देख सकते हैं, यहाँ इसका बॉटम बन रहा है, ठीक है, ऑलमोस्ट, क्योंकि ये पहले भी करेक्शन हुआ, पहले भी करेक्शन होके 580 के आसपास आके रुक जाता था, ठीक है। अभी ये आज केवल आज ये करेक्शन हुआ और इसने अपने एवरेज को तोड़ा और एवरेज को तोड़ के इसने यहाँ पर एक बॉटम बनाया है, ठीक है। इस बॉटम के ऊपर में आप देखें, इस बॉटम को ही ये लेके चलता रहा, ठीक है। मार्केट साढ़े बारह बजे करेक्शन हुआ और लास्ट साढ़े तीन बजे तक ये इसी लेवल में चलता रहा है, ठीक है। क्योंकि जब वो करेक्शन हुआ था तो करेक्शन होने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर 574 ही था और यहाँ पर आके जब बंद हुआ है वो 571 के आसपास बंद हुआ है। तो ठीक है, आप देख सकते हैं कि मतलब करेक्शन जो है वो ऑलमोस्ट वहीं पर है, यही बॉटम है, यहीं पर आकर वो पहले पहले रुका, उसके बाद में चला नीचे चला, ऊपर चला नीचे चला और यहीं आके वो वापस रुक गया। तो बेसिकली मैं आपको बोलूँगा आप यहाँ पर होल्ड करें, ठीक है। मार्केट ऐसा नहीं है, देखो जब आप शेयर खरीदते हैं और शेयर बहुत अच्छा शेयर होता है तो आपको उसको होल्ड करना चाहिए, आपको सेल नहीं करना है उसको, ठीक है। और मैं आपको एक बात बताता हूँ, अगर आपने जिन लोगों ने मार्केट में ये शेयर ऊपर के प्राइस पे खरीदा हो, सपोज 600 समथिंग कुछ पे खरीद रखा हो, तो आप बिल्कुल ना निकलें और आप एक नीचे एक उसी क्वांटिटी में आप एक शेयर खरीद लें 586 के आसपास में, 566 के आसपास में, कोई जहाँ पर भी आपने एक शेयर हो जहाँ पर आपको पोजीशन बने, एक और शेयर खरीदें, एवरेज करें, ठीक है, एवरेज करें। उसके बाद क्या करें आप, जब ये शेयर यहाँ तक पहुँच जाए तो ये वाले शेयर को आप निकाल दिए, ये वाले शेयर आपके पास हो जाएगा, तो ये आपका क्या होगा, ये प्रॉफिट हो जाएगा, ये प्रॉफिट हो जाएगा, क्योंकि जब ये शेयर यहाँ से आगे चढ़ना स्टार्ट करेगा तो ये तो आपका प्रॉफिट बनाता जाएगा और यहाँ पर जो आपका लॉस होगा नेगेटिव वो और कम होता जाएगा, ठीक है। तो गाइस आपको अगर इस शेयर के बारे में या और किसी शेयर के बारे में अगर आपको कुछ पूछना हो तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। And thank you so much for watching this video and please guys subscribe my channel and hit the bell icon ताकि आपको न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। और thank you guys, thank you so much.